नमस्कात अच्रियकाल की हाल चाल फिले समाचार में आँका बहुत बहुत स्वागत है मैं हुआ का दोस्त आपका होस्ट चंपिरन लाल पांडे आज भी मैं यहीं बेटा हूँ क्योंकि टरीक दुस्त अब बिल्कुल ठीक नहीं है अब मैं जानता हूँ कि आप मुझे देखके पक चुके होंगे लेकिन मेरी बात मानिये मुझे भी करने में कोई मज़ा नहीं आ रहा है तो चलिए आज के समाचार शुरू करते हैं पेरा समाचार मारवल फाइनली LGBTQ का एर्टर को इंडिड्यूस करने वाला है यानि की वंडर वुमें, आइसमें और डेट वूल अपने ओरिजिनल कॉमिक फॉर्म यानि की बाइसेक्शल फॉर्म में रिटर्न करने वाले हैं मारवल से याद आया, मारवल का बहुत बड़ा फैन काटन फिल के नाम से यूट्यूब पर जाता है आए देखे हैं उसका चैनल Hello everyone you are watching Cartman, welcome to our series Fact Mania and today we are going to talk about This is me I am Aapudani, thank you so much for watching Meryi Vinti hai, आप मारवल से की जाकर उन्के चैनल के सब्स्क्राइब करें और अगर आगको उनके चैनल के और अपडेट्स चाहिए तो जाकर में ये चैनल सब्सक्राइब कर दे अगला समाचार New Avengers 4 विकाइटर डिजाइन ने Captain Marvel और Hawkeye को रिवील किया AJ डिजाइन से Twitter एफोटो डाला और बोला These are legit Jared Leto ने Peter के Morbid's Living Empire की होड़ डाली और हमें बताया कि Spider-Man Spin-Off मूवी में वे लिविंग एंपायर का रोल प्ले कर सकते है आखिर में Chris Evans और Mark Hamill ये सोचते हैं कि क्या एक लाइट सेबर Captain America's shield को तोड़ सकती है Peter Ford डाली ये कहते होए कि उनके बच्चे ने उनसे सवाल पूछा कि क्या Star Wars की लाइट सेबर Captain America's shield को तोड़ सकती है Chris Evans कहते हैं बिल्कुल नहीं और Mark Hamill इसका रिपलाई करते हैं कि कोई भी Star Wars का एटर उनसे नहीं लड़ेगा क्योंकि वो एक हीरो है लेकिन अगर चाते तो वे Captain America's shield को मिल्लिंग जोड़ सकते है Chris Evans इसका रिपलाई करते हैं कि यह तो बहुत ही बकवास फूफ हुआ चुकि उससे उनके पास Vibration Ninja Star बन जाएंगे आज के लिए पास इतना ही कल होगी आपसे मुलकात इस जगा फिलर ड्यूस पर कि उसे पास इतना ही आपसे पास इतना ही आपसे इतना ही